Hello guys, to my channel, this is Rishabh Jain and आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। और uh, आज हम लोग कोशिश करेंगे uh, घूमने की anand bhawan, जो कि uh, prayagraj पे बालसन चौराहे के पास में पड़ता है। और uh, वैसे तो आप अभी मेरे पीछे पूरा देख सकते हैं, ये पूरा आपका ये anand bhawan का व्यू है। ये पीछे जो आप देख रहे हैं, अभी हम वहाँ तक हम जाएंगे तो वो वो ही है anand bhawan है, जो कि पहले किसी गांधी परिवार का घर हुआ करता था, जो कि आजकल लोगों के देखने के लिए बनाया हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं पहले इस वीडियो में। और इस वीडियो को आगे बढ़ने से पहले लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि आने वाले टाइम में आपको बहुत ही अच्छे अच्छे और डिफरेंट डिफरेंट वीडियोस देखने को मिलेंगे, जो कि बेसिकली prayagraj साइड से ही, prayagraj के ही होंगे और अलग अलग लोकेशंस के मिलेंगे, क्योंकि prayagraj में भी देखने लायक बहुत सारी जगह हैं, दस से पंद्रह जगह हैं बेसिकली, जैसे त्रिवेणी संगम हो गया, चंद्रशेखर आज़ाद पार्क हो गया। तो वो सारी वीडियो आपको धीरे धीरे देखने को मिलेगी, लेकिन उसके पहले आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि मुझे मोटिवेशन मिले, मैं आने वाले टाइम में और अच्छी वीडियो बना सकूं। तो चलिए शुरू करते हैं anand bhawan, जो कि आप पीछे देख रहे हैं, और इसको हम डिटेल में देखेंगे और समझेंगे कि ये इसके अंदर क्या क्या है। चलिए शुरू करें। तो हमने सौ रुपये की anand bhawan की टिकट भी ले ली है। तो चलिए देखते हैं कि हम इस सौ रुपये की टिकट में anand bhawan में क्या क्या देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हैं ये मेन एंट्रेंस गेट है anand bhawan की, और इसी रास्ते से होते हुए आप जब राइट हैंड साइड में मुड़ेंगे तो आप जो बिल्डिंग आप देख रहे हैं वाइट कलर में, वही anand bhawan है। तो पूरी आप देख सकते हैं पूरा का पूरा ग्रीनरी है और हर तरफ हरियाली है। तो काफ़ी अच्छे खासे एरिया में ये भवन बनाया गया है। ये जो आप देख रहे हैं ये पहला कमरा है मोतीलाल नेहरू जी का। और चलिए अंदर देखते हैं क्या क्या देखने को मिलता है। तो सबसे पहले आप बेड देख सकते हैं, जिस बेड को वो यूज़ करते थे। ड्रेसिंग टेबल लगी हुई है, कुछ पुरानी फ्रेम्स लगी हुई हैं, उनकी शायद फ्रेम में उनकी फ़ोटो आप साफ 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 देख सकते हैं। और ये सब उन्नीस सौ के आसपास की चीज़ें हैं जो आज भी संभाल के सौ साल के बाद भी हम लोग देख पा रहे हैं। तो बहुत बहुत शुक्रगुजार है हम लोग सभी लोगों का जो इन्होंने संभाल के रखा हुआ है। और ये शायद मोतीलाल नेहरू जी की बचपन की कुछ फ़ोटोज़ हैं। और अभी हम लोग आगे जा रहे हैं दूसरी तरफ और वहाँ पे भी पुराने आपको कुछ देखने को मिलेंगे। अभी तो आपने जो प्रीवियसली जो देखा था वो मोतीलाल नेहरू जी का कमरा था जहाँ वो रहते थे, और हम इसको पार करके अब जा रहे हैं दूसरे संग्रहालय की तरफ, क्योंकि बेसिकली ये anand bhawan जो है म्यूज़ियम हो चुका है। तो यहाँ पे आपको हर तरह की पुरानी चीज़ें देखने को मिलेगी जो पहले गांधी परिवार और पहले जो इनके पूरे पूरी फैमिली थी जो यूज़ करती थी। ये एंट्रेंस है और यहाँ पे आप देख सकते हैं पुरानी मूर्तियों की फ़ोटो लगी हुई है और ये पूरा नेहरू परिवार के बारे में बताया हुआ है। और ये पूरी गांधी परिवार का, अगर आपको पूरा वीडियो अगर साफ दिख रहा है, जैसा कि मैं आपको दिखा रहा था पहले, ये है नेहरू परिवार की पुरानी फ़ोटो। और अभी आप देख सकते हैं इसमें इनका नेहरू परिवार का पूरा फ्लो चार्ट है कि फैमिली ट्री ऊपर लिखा है फैमिली ट्री। तो बेसिकली रंजीत सीताराम पंडित हो गए और नीचे आप चंद्रलेखा, नयादे, रीता, अमृता निगम। तो बेसिकली अभी हम लोग जो अच्छे हुए हैं वो प्रियंका और राहुल हुए हैं, और संजय गांधी जी और मेनका जी की जो है वो फिरोज़, जिसका वरुण हम लोग बोलते हैं, और इधर बाकी की फैमिली की भी चल रही है। तो बेसिकली ये पूरा ट्री से आप समझ सकते हैं। और स्क्रीन को आप, ये दूसरा कमरे पे आ गए। तो अभी हम लोग अगले दूसरे वाले कमरे में आ चुके हैं। ये है पूरे डिटेल जेल की कि फर्स्ट पहली जेल, दूसरी jail, third, fourth, fifth, six, seventh, eighth, ninth. तो टोटल कितनी बार जवाहरलाल नेहरू जी को जेल हुई थी तो उसके बारे में डिटेल में बताया हुआ है। सबसे पहले अठासी डेज़ की, फिर टेन डेज़। तो इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा जिसको पूरा पढ़ना है। ये और भी फ़ोटोज़ पुरानी लगी हुई हैं, जवाहरलाल, कमला एंड इंदिरा जी। इस वाली वीडियो से आप समझ सकते हैं कि anand bhawan एक्चुअल में बना कैसे, और पूरी डिटेल में इसमें हिस्ट्री लिखी हुई है कि मोतीलाल नेहरू जी ने anand bhawan सन अठारह सौ निन्यानवे में ख़रीदा, तब से यह नेहरू परिवार का निवास है। उस समय जवाहरलाल नेहरू की उम्र केवल दस साल की थी। जब ये अठारह सौ निन्यानवे में ख़रीदा गया था तो जवाहरलाल नेहरू की उम्र दस साल की थी। मोतीलाल नेहरू ने यह घर हाई कोर्ट के एक जज से ख़रीदा था, जो कि जो कि एक बहुत बड़े क्षेत्र में बना हुआ बंगला था और इसको नया रूप देने में उन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी।
वैसे देखा जाए तो ये पूरा जो आपको बता रहा है जेल के बारे में बता रहा है कि जवाहरलाल नेहरू को कितनी बार जेल हुई, तो देखा जाए तो कम से कम नौ बार जवाहरलाल नेहरू जेल भी जा चुके हैं। तो सबसे पहले वो गए थे नाइनटीन ट्वेंटी वन से लेके ट्वेंटी टू थर्ड मार्च, जो कि अट्ठासी डेज़ के लिए जेल में गए थे। उसके बाद दूसरी बार वो गए ग्यारह मई नाइनटीन ट्वेंटी टू से बीस मई, जो कि दस दिनों के लिए allahabad डिस्ट्रिक्ट जेल में बंद हुए थे। उसके बाद तीसरी बार लखनऊ डिस्ट्रिक्ट जेल, आपकी नाभा जेल, और ज़्यादातर ये allahabad के जेल में ही ये गए हुए हैं। इस वाले में आप देख सकते हैं कि बत्तीस साल की आयु से लेकर छप्पन साल तक अपने जीवन के अहम दौर में वह लंबी लंबी अवधि के लिए जेल में रहे थे। और नौ साल मतलब थ्री टू फाइव नाइन दिन तक वो लखनऊ, नैनी, बरेली, देहरादून, अलीपुर, कलकत्ता, अल्मोड़ा, गोरखपुर, अहमदनगर किलों में, ये सारे जेलों में ये बंद थे। ये एग्जिट गेट है जवाहर प्लेनेटेरियम की। बेसिकली ये जवाहर प्लेनेटेरियम में आपको प्लैनेट से रिलेटेड बारों चीज़ों के बारे में दिखाया जाएगा कि हमारे सोलर सिस्टम में टोटल कितने प्लैनेट्स हैं, उनके क्या मूवमेंट्स हैं, सन, मून और अर्थ कैसे चक्कर लगाते हैं। ये एंट्री गेट है और इसमें साफ साफ टाइमिंग भी लिखी है, कब कब देख सकते हैं। समय ग्यारह से बारह, एक बजे, दो बजे, तीन बजे, चार बजे। सन मंडे को ऑफ रहता है तो मंडे को कोशिश करिएगा कि मत आइएगा। और एक एक घंटे का शो होता है, तो कभी आप मान लीजिए ग्यारह बजे आते हैं तो आपको ग्यारह बजे का अगर टाइम का स्लॉट नहीं मिलता तो आप बारह। ये है मेन एंट्रेंस गेट, जहाँ से आप एंट्री लेंगे तो अंदर आपको पहले ब्रीफ इंट्रोडक्शन दिया जाता है कि पूरा एक मैडम होंगी आपको दस पंद्रह मिनट के लिए समझाएंगे। और ये खाने पीने का सामान अंदर अलाउड नहीं है। अभी हम लोग जा रहे हैं फर्स्ट फ्लोर पे। अभी जो मैंने जो टिकट ली थी वो सौ रुपये की टिकट थी और उस सौ रुपये में आप फर्स्ट फ्लोर पे भी जा सकते हैं। और तीस रुपये की टिकट भी होती है, तो तीस रुपये की टिकट में आप ग्राउंड फ्लोर देख सकते हैं। तो चलिए आपको फर्स्ट फ्लोर घुमाते हैं। अभी हम लोग जा रहे हैं here the Congress working committee make decisions. तो यहाँ पे कांग्रेस की मीटिंग होती थी, क्योंकि आप देख सकते हैं बड़ी बड़ी पुरानी किताबें पड़ी हुई हैं। तो यहीं पे बैठ के पूरा गांधी परिवार, पूरे कांग्रेस की टीम यहीं बैठ के सारे डिस्कस करते थे। और जो भी बड़े डिसीजंस लिए गए हैं वो इसी कमरे में बैठ के लिए गए हैं, जो कि आज संग्रहालय के रूप में हम लोग देख सकते हैं। ये देखिए यहाँ साफ साफ लिखा है here Mahatma Gandhi works. तो यहाँ पे शायद महात्मा गांधी जी ने काम किया है, इसलिए यहाँ इसको क्लोज कर दिया है, इसके आगे आप कोई नहीं जा सकता है।
अभी इस वाले कमरे में हम जो जा रहे हैं, यहाँ महात्मा गांधी आप देख सकते हैं ऑफन स्टे here, मतलब यहाँ जब भी आते थे तो ठहरते थे। तो ये महात्मा गांधी जी का कमरा है ठहरने का। जब कभी भी वो allahabad आते होंगे तो यहाँ पे वो ज़रूर ठहरते थे। और आप वो देख सकते हैं पुराने टाइम के उनके शायद चरखे वगैरह वो ब्राउन कलर में पड़े हुए हैं। और ये महात्मा गांधी जी का बेड होता था। महात्मा गांधी जी जब भी आए तो इसी बेड पे सोए थे और शायद यहाँ मीटिंग वगैरह भी होती होगी। तो ये देख सकते हैं पुराने टाइम का पंखा। ये सब चीज़ें बहुत रेयर होती हैं देखने को। ये ड्रेसिंग टेबल है और बड़ा ही सादा कमरा आपको लग रहा होगा। अब हम लोग जा रहे हैं दूसरे कमरे में और इस वाले कमरे में इंदिरा प्रियदर्शिनी इस कमरे में रहती थी। देखिए पुराने टाइम के ड्रेसिंग टेबल, किताबें, मैं जूम करके आपको दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं आप। देखिए पुराने टाइम की अलमीरा पड़ी हुई है, ड्रेसिंग टेबल पड़ी है दो छोटी, लाइट देखिए। और ये शायद वो लोग यूज़ करते होंगे। देखिए कुछ आ, कप और कुछ पड़े हुए हैं सामान लाइटिंग के, बैग जो पुराने टाइम में यूज़ करते होंगे। तो सारी चीज़ें आज भी संभाल के रखी हुई हैं। तो आप जब कभी भी आएँ तो ज़रूर anand bhawan ज़रूर विज़िट करिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। मैं उम्मीद करता हूँ आपको मैंने अब तक जो भी दिखाया होगा आपको मज़ा आ रहा होगा और आप लोगों ने खूब इंजॉय किया होगा। अभी मैं आपको कुछ दो तीन और कमरे हैं जो आपको दिखाना चाहूँगा जहाँ पे पुराने टाइम में पूरा गांधी परिवार यहाँ रहता था। तो बने रहिएगा और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thank you. तो ये जो आप देख रहे हैं ये पंडित मोतीलाल नेहरू होम्योपैथिक बैग। तो ये पुराने टाइम में नेहरू जी इस बैग को यूज़ करते थे, शायद मे बी मेडिसिन वगैरह के लिए होगा। दूसरा आप देख सकते हैं ये कुछ कैनवास के कुछ बने हुए हैं। ये इलेक्ट्रिक केटल है। पुराने टाइम में जब प्रेस वगैरह करनी थी तो इस तरह की चीज़ें यूज़ की जाती थी। चम्मच वगैरह आप देख सकते हैं, कुछ किताबें वगैरह देख सकते हैं। कुछ किताबें तो नेहरू जी की लिखी हुई भी पड़ी हुई हैं। ये कुछ पुराने टाइम की चम्मचें, कांटे और अलग टाइप के कप्स जो वो लोग यूज़ करते थे।
ये देखिए पुराने टाइम में जो कटलरी यूज़ करी जाती थी नेहरू परिवार के द्वारा, ये आप देख सकते हैं।
तो सारी चीज़ों को संभाल के रखा हुआ है। और ये अलग अलग टाइप की पुस्तकें हैं, कुछ ग्लासेस हैं, तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको देखने को मिलेगी। और कुछ लेटर्स भी हैं, कुछ जो हैंड रिटन नेहरू जी ने खुद अपने हाथ से लिखे हैं लेटर्स, वो लेटर्स भी आपको देखने को मिलेगा।
ये भी आप देख सकते हैं पुराने टाइम में अलग अलग टाइप की बुलेट्स यूज़ की जाती थी।
कुछ बुलेट एक्सट्रैक्टेड जो बंदूक की गोलियां हैं वो भी आपको देखने को मिलेगी।
और ये देखिए yarn spun by Jawaharlal Nehru nineteen.
और तो काफ़ी कुछ है यहाँ देखने के लिए। ये आप देख सकते हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का पहला मोटर ड्राइविंग लाइसेंस जो उन्होंने लंदन में लिया था।
ये देखिए ये है पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का मोटर ड्राइविंग लाइसेंस जो उन्होंने लंदन में लिया था, अगर आपको दिख पा रहा है।
तो ये आप जूम करके भी देख सकते हैं।
उसके बाद ये ब्लेड शार्पनिंग गैजेट जो कि पंडित मोतीलाल नेहरू जी यूज़ करते थे।
और उसके बाद ब्लेड शार्पनिंग गैजेट जो वो यूज़ करते थे।
और उसके बाद पंडित नेहरू जी की विद्युत मशीन, तो बहुत कुछ है।
इलेक्ट्रिक शेवर। ये देखिए पंडित नेहरू जी का सिगरेट केस तथा सिगरेट होल्डर ये है इनका।
आप इस anand bhawan में ज़रूर आइएगा।
तो पुराने टाइम के हर चीज़ आपको यहाँ देखने को मिलेगी, तो ज़रूर आइएगा। ये है आपका flask use by Pandit Nehru ji for experiment. ये देखिए पुराने पुराने पोस्ट कार्ड्स जो नाइनटीन फोर्टीज़ फिफ्टीज़ में यूज़ किए जाते थे, वो आप आप देख सकते हैं। अभी हम लोग जा रहे हैं जवाहरलाल नेहरू जी के कमरे में जो यहाँ रहते थे। ये फर्स्ट फ्लोर पे आपको मिलेगा anand bhawan में। और ये देखिए जवाहरलाल नेहरू जी का शानदार कमरा जो नाइनटीन फिफ्टीज़ या फोर्टीज़ में जब पुराने टाइम में रहा करते थे। ये इनका बेड हो गया, पुरानी फ्रेम्स लगी हुई हैं जो कि वो अलग अलग कंट्री से जब भी घूमने जाते थे तो अलग अलग कंट्री से लेके आते थे। पुरानी किताबें, उनको पढ़ किताबें पढ़ने का बहुत शौक था, तो उनके पास बहुत सारी किताबें पड़ी हुई हैं उस टाइम की। ये देखिए पुराने टाइम का पंखा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी और आपने पूरे डिटेल में जान लिया होगा कि जो anand bhawan है बेसिकली उसमें कितने कमरे बने हुए हैं और कौन से अलग अलग कमरे में वो लोग रहते थे। ये देखिए पुराने टाइम की अलमीरा जो वो यूज़ किया करते थे। एक फ्रेम भी लगा हुआ है जिसमें ये जवाहरलाल नेहरू जी आप देख सकते हैं फ्रेम में, जो कि उल्टे उल्टे हैं, शायद शायद मे बी एक्सरसाइज कर रहे हैं क्या है। और ये देखिए पुराने टाइम की ड्रेसिंग टेबल, कैप पड़ी हुई है, आज भी वो कैप रखी हुई है। तो सारी चीज़ें संभाल के रखी है संग्रहालय में। तो ये मस्ट विजिट प्लेस है, जो कि allahabad आते हैं तो ज़रूर anand bhawan जो कि बालसन चौराहे में है वो घूमना मत भूलिएगा और आपको बहुत अच्छा लगेगा। कम से कम दो या तीन घंटे का टाइम लेके आइए। मेरे सामने आप देख सकते हैं ये है ड्राइंग रूम लिखा हुआ है और ये ड्राइंग रूम है जो पुराने टाइम में वो लोग यूज़ करते थे। बड़ा ही शानदार, देखिए चार या पांच टेबल लगी हुई है, चेयर लगी हुई है, ड्रेसिंग टेबल है। ये स्वरूप रानी जी का कमरा है, आ, तो ये भी आप देख सकते हैं। ये भी सब पुराने टाइम की सारी चीज़ें आज भी संभाल के रखी हुई है। और ये पुराना बेड हो गया और उसके अंदर का कमरा मैंने आपको दिखा दिया था।
तो चलिए दोस्तों, आपको मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो देख के मज़ा आया होगा और आप आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगा। और तो बने रहिएगा चैनल के साथ और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है सेकंड वीडियो आपको डिफरेंट लोकेशन की मिलेगी, तो देखना ना भूलिएगा। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, कमेंट कर और कमेंट ज़रूर करिएगा ताकि मुझे पता चले कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, क्योंकि मेरा पहला व्लॉग है ऋषभ जैन के मेरे इस चैनल पे, तो मुझे पता नहीं है और मैं आपका ज़रूर फीडबैक के लिए वेट करूँगा। तो आप अपना फीडबैक कमेंट के रूप में मुझे दे सकते हैं, या मैं अपनी ईमेल आईडी छोड़ दूँगा, तो ईमेल आईडी पे भी आप अपना फीडबैक मुझे दे सकते हैं। तो चलिए मैं इसको वीडियो को यहाँ बंद करता हूँ और मैंने आपको अलग अलग जगह की, अलग अलग लोकेशन की, अलग अलग कमरे की सब कुछ मैंने आपको दिखा दिया है। तो आपको पसंद आया होगा ये anand bhawan मेरे नज़रिए से, मेरे वीडियो रिकॉर्डिंग के हिसाब से। और अगर आपको ख़राब भी लगा हो और कुछ चीज़ें मिसिंग हो गई हो तो डेफिनेटली कमेंट ज़रूर करिएगा, और ताकि मुझे पता चल सके कि मुझे इसमें क्या इम्प्रूवमेंट करना है। तो तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा सब लोग अपना। और सेकंड वीडियो बहुत जल्द आने वाली है, वो कहाँ की होगी तो मुझे भी नहीं पता, बट आप बने रहिए और हो सकता है तीन चार दिन में मैं दूसरी वीडियो भी डालूँगा। Bye bye.